सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का अपना ही यूट्यूब चैनल एंड्रॉइड सॉल्यूशंस में। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से संग हाजिर हूँ keyboard के और एक अमेजिंग फीचर को लेकर। उस फीचर क्या है, वीडियो का अंत तक देखिए, आपको पता चल जाएगा। तो ये गाइस फीचर है गूगल वॉइस टाइपिंग गाइस। तो गूगल वॉइस टाइपिंग को कैसे आपको अपने keyboard में अप्लाई करना है, कैसे सेटिंग करना है, तो सारे मैं डिटेल्स में आपको शो करने वाला हूँ। तो वीडियो का देखते रहिए कि अंत तक, वीडियो बहुत ही यूज़फुल और अमेजिंग होने वाला है। तो इधर सिंपली मैं आपको keyboard में जाके गूगल वॉइस टाइपिंग करके दिखाऊंगा। तो इधर आप सिंपली आप देख सकते हो, जैसे ही मैंने keyboard पर आया है, एकदम नीचे आपको जो नेविगेशन के साथ एक डॉट डॉट दिख रहा है, तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो इसको आपको इधर कैसे लाना है वो भी आप, मैं आपको दिखाऊंगा। तो इधर आपको क्लिक करना है। तो इधर देख सकते हो गूगल वॉइस टाइपिंग। तो जैसे आप इधर क्लिक करोगे तो मैं अभी डेटा को, इधर मेरा इंटरनेट कनेक्शन नहीं मिल रहा है, तो गूगल वॉइस टाइपिंग नहीं हो रहा है। तो आप ऑफलाइन कैसे गूगल वॉइस टाइपिंग कर सकते हो वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो फ़िलहाल मैं ऑनलाइन करने की कोशिश करता हूँ। तो इधर मेरा इंटरनेट कनेक्शन स्लो है तो नहीं हो रहा है। तो कैसे आपको ऑफलाइन करना है, तो इधर सेटिंग देख रहे हो आप बाएं तरफ, तो सेटिंग में जाना है और उधर देख सकते हो आप ऑफलाइन स्पीच रिकॉर्डिंग। तो ऑफलाइन स्पीच इसके लिए आपको इसको डाउनलोड करना पड़ेगा। ट्वेंटी फाइव एम बी का है, तो डाउनलोड कर लीजिएगा। फ़िलहाल मैंने अभी डाउनलोड नहीं किया हुआ है, तो ऑफलाइन कर सकते हो। तो इधर आप देख सक-, देख लिए होंगे कि गूगल वॉइस टाइपिंग कैसे आपको करना है। तो इधर इसको इधर जाना है, इधर देख सकते हो आप, मैंने अभी क्लिक करके रखा है, इसमें जाना है। और इसको जो इसमें जाना है तो इसको आप keyboard पे कैसे ला सकते हो, तो उसके लिए हम सिंपली जाएंगे सेटिंग में गाइस। सेटिंग में जैसे ही जाएंगे उद-, उसके बाद जाएंगे जनरल मैनेजमेंट में, उसके बाद जाएंगे लैंग्वेज एंड इंपोर्ट में। इधर आप देख सकते हो एक ऑप्शन है शो keyboard बटन, तो इसको ऐसे रहेगा डिसेबल, तो आपको एनेबल कर देना है। तो ये जो ऑप्शन आपके keyboard में चला जाएगा। और ये guys Samsung Galaxy A twenty, A thirty, A fifty में काम करेगा। तो बहुत ही अमेजिंग फीचर है। और दूसरे अगर कोई keyboard है आपके फ़ोन में तो उधर भी आप जा सकते हो। तो इधर देख सकते हो जैसे कि मेरे फ़ोन में तीन तरीके का keyboard मतलब टाइपिंग है, जैसे कि Google voice typing, Samsung keyboard and face emoji keyboard. और इसको आप अगर ऑफ़ करना चाहते हो शो keyboard बटन तो ऑफ भी कर सकते हो। तो मैं अभी ऑफ करके रख देता हूँ। तो इधर देखिए गायब हो गया ये उधर से। तो यही था दोस्तों आज का अमेजिंग फीचर यूज़फुल। तो इसको यूज़ करके देखिए, अच्छा लगेगा आपको। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकन प्रेस कीजिए, ताकि जब भी मैं कोई ऐसी नई टेक जो अपडेट लेके आता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन हमको मिल सके। तो चल मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय, अपना ख्याल रखिएगा।